नारायण नारायण, आज का विषय है अखंड अनुसंधान जारी रखने के लिए क्या करना चाहिए। भगवान ने हमें बुद्धि दी है और उसका प्रयोग करके हम काम करते हैं, यानी भगवान ही हमारे द्वारा सभी कार्य करवाते हैं। अतः यदि हम अपना प्रत्येक कर्म इस भाव से करें कि सब उन्हीं की प्रेरणा से घटित हो रहा है तो हमारा भगवान के प्रति प्रेम दृढ़ होगा। जो भी कुछ करना हो, वह सब भगवान के लिए करें। तो हमें पाप पुण्य की बाधा क्यों हो? एक बार कबीर के यहाँ मेहमान आए। घर में तो उन्हें भोजन कराने के लिए कुछ भी नहीं था और शास्त्र में ऐसा कहा गया है कि अतिथि को भगवत स्वरूप मानना चाहिए। इसलिए कबीर ने उनके लिए पर्याप्त होगा इतने अनाज की चोरी की। चोरी करना बुरा है, पाप है, फिर भी चोरी भगवान के लिए की, अतः उसे पाप नहीं लगा। अंततः कर्म हो जाने के बाद हम अवश्य भगवान का स्मरण करें और कर्म उसे अर्पण करें। फलतः धीरे धीरे अभिमान कम होकर इस भगवान के प्रति प्रेम दृढ़ होगा। एक बार दृढ़ निश्चय करें कि हम भगवान के हैं, संसार के नहीं, और इस निश्चय को पक्का करने के लिए निरंतर नाम स्मरण करें। हम मनुष्य हैं, यह भान जितना दृढ़ होता है, उतनी ही दृढ़ता नाम स्मरण के बारे में हो। फिर भी यह सधना कठिन है। यदि यह नहीं सधता है तो उसके बाद द्वितीय उपाय जो कुछ घट रहा है, वह भगवत कृपा और प्रेरणा से घट रहा है, ऐसी भावना अंतःकरण में रखें। और यदि वह भी नहीं सधता होगा तो बैखरी वाणी से अखंड नाम स्मरण करें। इस अनुसंधान की प्रक्रिया में मन भगवान के प्रति स्थिर हो जाता है। फिलहाल हमारा उल्टा चल रहा है। हम देह से तो पूजा करते हैं, मेले में भी जाते हैं, लेकिन मन गृहस्थी में रखते हैं। ससुराल में आई बहू घर के सब लोगों के लिए श्रम करती है। पति का काम शायद ही करती हो, लेकिन अंतःकरण में वह पति के लिए ही होती है। वैसे ही गृहस्थी में सबके लिए सब कुछ करें, लेकिन मन में मैं राम का हूँ यह सदा स्मरण रखें। अपना गंतव्य स्टेशन निश्चित करके हम रेलगाड़ी में बैठते हैं। बीच में अनेक बातें होती हैं, खड़ा रहना पड़ेगा, कई तरह के लोग मिलते हैं, लेकिन निर्धारित स्टेशन पर उतरने के बाद हम प्रसन्न होते हैं। उस प्रसन्नता में हम पिछला सब भूल जाते हैं। उसी तरह हमें भगवान की प्राप्ति करनी है, यह निश्चित करने के बाद हमें अनुसंधान में रहना चाहिए।
तब गृहस्थी की अड़चनों का महत्व क्षणिक होता है। लेकिन पहले ध्येय निश्चित कर लेना चाहिए। भगवान का नाम भगवान की कृपा के लिए लेना चाहिए, अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए नहीं। नाम स्मरण ही हमें ध्येय की सिद्धि करा देगा। भगवान की तरह हमें भी गृहस्थी में रहकर उसके बाहर रहना चाहिए। अपने देह की ओर साक्षी के समान देखना सीखें। यदि वह नहीं सदता हो तो विस्तार में रहकर भी अनुसंधान में रहें। पढ़ा हुआ भूल जाएगा, देखा हुआ भूल जाएगा, तो कृति होगी वह भी भूला जाएगी, किंतु अंतःकरण में भगवान का जो अनुसंधान दृढ़ हुआ है उसे भूलना नहीं चाहिए। नारायण नारायण।